नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में चर्चा करेंगे 29 अक्टूबर के Current Affairs पर। देखिए आज के जितने भी Current Affairs हैं सब पर हम पूरे डिटेल में डिस्कस करेंगे और देखिए साथ ही जो आपके 28 अक्टूबर के Current Affairs थे उन पर भी हम पूरे डिटेल में डिस्कस करेंगे, क्योंकि कल मैंने वीडियो नहीं बनाया था Current Affairs का, तो आज जो है आपको 29 अक्टूबर के साथ 28 अक्टूबर के भी Current Affairs मिलेंगे इस वीडियो में। तो शुरू से लास्ट तक वीडियो को ध्यान देखते रहिए और देखिए इस वीडियो को पूरा देखने के बाद जो है आप इसका PDF भी डाउनलोड कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको आज के Current Affairs के PDF की लिंक मिल जाएगी और देखिए आपको नीचे मेरे फेसबुक पेज का और टेलीग्राम चैनल का भी लिंक मिल जाएगा, तो इन दोनों को भी आप ज्वाइन कर लीजिए। यहाँ पे भी आपको जीएस और Current Affairs के अपडेट मिलते रहते हैं। और देखिए अगर आप ऐसे ही जीएस और Current Affairs के वीडियोस का ऑटोमेटिक नोटिफिकेशन पाना चाहते हैं इस चैनल से, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके बाद बेल आइकॉन पर प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको मेरे अगले सभी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन ऑटोमेटिक और सबसे पहले मिल जाएगा। और देखिए वीडियो को लाइक करके इसको शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए पहला प्रश्न है कि हाल ही में किस व्यक्ति को 2018 के लिए भारत के प्रथम विश्व कृषि पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो देखिए इनका नाम है एम एस स्वामीनाथन। और देखिए एम एस स्वामीनाथन का नाम जो है एग्जाम में हजारों बार पूछा चुका है, क्योंकि ये भारत में हरित क्रांति के जनक हैं। ठीक है, तो भारत में जो हरित क्रांति के जनक है इनका नाम है एम एस स्वामीनाथन और इनको जो है 2018 के लिए भारत के पहले विश्व कृषि पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। और देखिए एक खास बात है कि जो आपका ये इस बार का जो विश्व कृषि पुरस्कार है ये इस बार जो पहली बार वितरित हो रहा है, यानी कि ये भारत का पहला विश्व कृषि पुरस्कार इसलिए एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट बनता है। और देखिए ये पुरस्कार इन्हें जो है Indian Council of Food and Agriculture यानी कि आई सी एफ ए द्वारा जो है आयोजित Swaminathan global dialogue on climate change and food security नामक एक विशेष सत्र में नई दिल्ली में विज्ञान भवन में उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू के द्वारा प्रदान किया गया है। और देखिए दूसरा प्रश्न है कि हाल ही में किस भारतीय संस्था को वर्ल्ड कोऑपरेटिव मॉनिटर रिपोर्ट 2018 में दुनिया के सबसे बड़े सहकारी संस्था के रूप में रैंक किया गया है? तो देखिए ये भारत की जो संस्था है इसका नाम है इफ्को। और देखिए इफ्को का पूरा नाम एग्जाम में कई बार पूछा गया है, इफ्को का पूरा नाम है इंडियन फार्मर्स फर्टिलाइजर्स कोऑपरेटिव। और देखिए यहाँ पे एक सवाल ये उठता है कि जो आपका ये रिपोर्ट जारी किया गया है वर्ल्ड कोऑपरेटिव मॉनिटर, ये किसने जारी किया है? तो देखिए इसको जारी किया है अंतर्राष्ट्रीय सहकारी गठबंधन और यूरोपीय अनुसंधान संस्थान सहकारी और सामाजिक उद्यम ने। ये पॉइंट याद रखिएगा आप। और देखिए इफ्को की बात कर लेते हैं। देखिए इफ्को जो है इसका मुख्यालय नई दिल्ली में और इसकी स्थापना 3 नवंबर उन्नीस सौ सड़सठ को नई दिल्ली में की गई थी और ये जो है पूरे भारत में कार्य करता है, इसका कार्य क्षेत्र जो है पूरे भारत में है। तो देखिए जो इफ्को का फाउंडेशन ईयर है ये एग्जाम में कई बार पूछा चुका है, PCS में और यूपीएससी में और एसएससी में। तो इफ्को की स्थापना जो है ये 3 नवंबर उन्नीस सौ सड़सठ को नई दिल्ली में की गई थी। और देखिए तीसरा प्रश्न है कि हाल ही में भारत के प्रधानमंत्री किस देश में एक वार्षिक द्विपक्षीय शिखर सम्मेलन में भाग लेने के लिए जो है 3 दिवसीय यात्रा पर रवाना हुए हैं? तो देखिए इस देश का नाम है जापान। प्रधानमंत्री मोदी जो है ये जापान की 3 दिवसीय यात्रा पर हाल ही में गए हैं और वहाँ पर ये जो है वार्षिक द्विपक्षीय शिखर सम्मेलन जो है पार्टिसिपेट करेंगे। और देखिए जो भारत और जापान का ये जो वार्षिक शिखर सम्मेलन है, ठीक है, ये 13वां भारत जापान वार्षिक शिखर सम्मेलन है, तो ये क्रम भी आपको याद रखना है।
और देखिए एक और खास बात है, भारत के प्रधानमंत्री जो है इस शिखर सम्मेलन में अपने समकक्ष जापान के प्रधानमंत्री शिंजो आबे से मुलाकात करेंगे और कई सारे वहाँ पे निर्णय लेंगे दोनों मिलकर। तो ये पॉइंट आपको याद रखना है। और देखिए आपके लिए आज का एक सवाल है, क्या आप मुझे बता सकते हैं जापान की मुद्रा क्या है, जापान के प्रधानमंत्री कौन है और जापान की राजधानी क्या है? और देखिए चौथा प्रश्न है कि महाराष्ट्र के नासिक जिले में भारतीय वायुसेना की 11 बेस रिपेयर डिपो ने भारतीय वायुसेना को हाल ही में कौन से पहले स्वदेश निर्मित रूसी तकनीकी वाले विमान को भारतीय वायुसेना को सौंपा है? तो देखिए इस विमान का नाम है Sukhoi three zero three three zero M K I लड़ाकू जेट। तो याद रखना है कि जो महाराष्ट्र का जो नासिक जिले में स्थित भारतीय वायुसेना का ग्यारहवां बेस रिपेयर डिपो है, इसने हाल ही में भारतीय वायुसेना को यानी कि इंडियन एयरफोर्स को हाल ही में भारत में जो है पहले स्वदेश निर्मित रूसी तकनीकी वाले विमान, देखिए जो आपका ये सुखोई 330 एम के आई लड़ाकू जेट है, ये रूसी तकनीकी वाला विमान है, इसको जो है लाइसेंस दिया है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड को रूसी कंपनी ने, जिसका नाम है सुखोई। तो इसका निर्माण जो है उसके तहत जो है इस लाइसेंस के तहत जो है भारत में किया गया है भारतीय वायुसेना की ग्यारह बेस रिपेयर डिपो में, ठीक है, ये पॉइंट याद रखिएगा। और देखिए इस विमान को भी हाल ही में भारतीय वायुसेना को सौंपा गया है। और देखिए सुखोई की बात करें तो सुखोई जो है इसका मुख्यालय है मास्को रसिया में यानी कि रूस में, और इसके संस्थापक हैं पावेल सुखोई। और देखिए सुखोई की स्थापना नाइनटीन थर्टी नाइन, उन्नीस सौ उनतालीस में की गई थी और उसका जो पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन ये है यूनाइटेड एयरक्राफ्ट कॉरपोरेशन। और देखिए पांचवा प्रश्न है कि विश्व श्रव्य दृश्य विरासत दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो देखिए ये डेट आपका है 27 अक्टूबर। तो याद रखना कि 27 अक्टूबर को विश्व श्रव्य दृश्य विरासत दिवस यानी कि world audio visual heritage day मनाया जाता है। और देखिए 2018 का जो आपका विश्व श्रव्य दृश्य विरासत दिवस था, इसकी थीम रही योर स्टोरी इज मूविंग. और देखिए यूनेस्को महासभा जो है आपकी, इसने वर्ष 2005 में श्रव्य दृश्य विरासत की रक्षा के लिए 27 अक्टूबर को विश्व श्रव्य दृश्य विरासत दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की थी। और छठा प्रश्न है कि हाल ही में किस भारतीय ने बर्लिन में विश्व स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन स्टार्टअप यानी कि world health summit startup award 2018 पुरस्कार जीता है? तो देखिए ये अवार्ड जीता है आपके रूपम शर्मा ने। ये आपके रूपम शर्मा जी हैं, इनकी उम्र केवल तेईस साल है वर्तमान में, और तेईस साल की उम्र में ही इन्होंने इतना बड़ा कारनामा कर दिया है। तो याद रखना कि भारत के तेईस वर्षीय रूपम शर्मा ने विश्व स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन स्टार्टअप अवार्ड 2018 जो है जीता है। और देखिए रूपम शर्मा ने ये पुरस्कार अपने आविष्कार मनोव्यू यानी कि जो आपका एक डिवाइस उन्होंने बनाया है जो कि दृष्टिहीन लोगों के लिए दुनिया की पहली बुद्धिमान व्यक्तिगत सहायता प्रणाली है, ठीक है, ये पॉइंट याद रखिएगा। तो रूपम शर्मा को जो है दिया गया है world health summit startup award 2018। और देखिए सातवां प्रश्न है कि बीसवें जल ऊर्जा प्रौद्योगिकी और पर्यावरण प्रदर्शनी यानी कि डब्ल्यू ई टी ई एक्स दो हज़ार अठारह का आयोजन कहाँ किया गया? तो देखिए ये प्लेस आपका है दुबई। तो याद रखना कि यूनाइटेड अरब अमीरात के दुबई में जो आपका बीसवां जल ऊर्जा और प्रौद्योगिकी और पर्यावरण प्रदर्शनी है ये आयोजित किया गया। और देखिए एक खास बात है कि जो इसकी जो तिथि रही ये रही आपकी 23 से 25 अक्टूबर 2018 और इसका जो एग्जैक्ट प्लेस रहा यह रहा Dubai international convention and exhibition centre.
और देखिए आठवां प्रश्न है कि Q S Asia university ranking 2019 में भारत का कौन सा शिक्षण संस्थान पहले स्थान पर है। देखिए ये प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम के लिए जो है हंड्रेड परसेंट जो है एग्जाम में आएगा, ठीक है। तो देखिए ये इंस्टीट्यूशन है भारत का आईआईटी बॉम्बे। तो याद रखना है कि QS Asia university ranking 2019 में भारत का जो शिक्षण संस्थान आईआईटी बॉम्बे है, ये भारत की जो मतलब जितने भी शिक्षण संस्थान है उनकी रैंकिंग में पहले स्थान पर है। और देखिए पूरे एशिया में इसकी रैंकिंग जो है आईआईटी बॉम्बे की तैंतीसवीं है। और देखिए भारत के कुछ और भी शिक्षण संस्थान है। देखिए भारत का जो आईआईटी दिल्ली है ये चालीसवें स्थान पर है क्यूएस एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग में, और आईआईटी मद्रास अड़तालीसवें स्थान पर है। और जो आपका आईआईएससी यानी कि भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलुरु है ये पचासवें स्थान पर है। तो देखिए यहाँ पे एग्जाम में सबसे पहले प्रश्न क्या पूछा जाएगा कि भारत का कौन सा शिक्षण संस्थान जो है ये भारत में क्यूएस एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग में पहले स्थान पर है। तो देखिए भारत की जितने भी इंस्टीट्यूशन है इस सूची में, इसमें पहले स्थान पर आईआईटी बॉम्बे है, लेकिन इसकी जो एशिया की रैंकिंग ये तैंतीसवीं है, ठीक है। ये अंतर डिफरेंस याद रखना है आपको, यही जो है एग्जाम के लिए रामबाण होता है, ठीक है। अगर आपको डिफरेंस पता है तो आप जो है आसानी से क्वेश्चन को समझ जाते हैं, उसका सही उत्तर दे देते हैं। और देखिए एक और खास बात है, सिंगापुर का जो राष्ट्रीय विद्यालय है, ठीक है, सिंगापुर राष्ट्रीय विद्यालय, इस मूल्यांकन में जो है एशिया के सर्वश्रेष्ठ विश्वविद्यालय के रूप में जो है इसका मूल्यांकन किया गया है। यानी कि सिंगापुर का राष्ट्रीय विश्वविद्यालय जो है इसका मूल्यांकन एशिया के सबसे सर्वश्रेष्ठ विश्वविद्यालय विश्वविद्यालय के रूप में किया गया है। ये इस रैंकिंग में पहले स्थान पर है। और देखिए एक और खास बात, जो आपका क्यूएस एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2019 है, इसमें जो है कुल पचहत्तर विश्वविद्यालयों को जो है शामिल किया गया है। नौवां प्रश्न है कि हाल ही में गुवाहाटी इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल का दूसरा संस्करण असम में शुरू हुआ, इस बार इस फेस्टिवल का क्या विषय है? तो देखिए जो आपका गुवाहाटी इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल है इसका इस बार का विषय यानी कि थीम है वसुधैव कुटुम्बकम, और ये थीम जो है एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में जरूर पूछी जाएगी। देखिए कल अभी UP PCS का एग्जाम हुआ है, सारे के सारे current AFFAIR जो है मिल गए थे आपको EXAM GURU ACADEMY के current AFFAIR से, और उसमें कोई भी ऐसा current AFFAIR नहीं था जो है मतलब जो मैंने ना बताया हो। तो जी देखिए जो चीज़ मैंने जो है मतलब आपको जो फोर्स करके बताया था कि ये चीज़ एग्जाम में निश्चित रूप से पूछी जाएगी, वही चीज़ एग्जाम में आ भी गई थी। तो जो लोग रेगुलर स्टूडेंट हैं मेरे उनको पता भी होगा, ये चीज़ मुझे बताने की जरूरत नहीं है। तो देखिए जो आपका गुवाहाटी इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल है इसका दूसरा संस्करण जो है अभी हाल ही में असम में शुरू हुआ है, और इस बार इस फेस्टिवल का थीम है वसुधैव कुटुम्बकम। ये पॉइंट याद रखिएगा, ये भी एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और देखिए एक और खास बात है जो कि एग्जाम में पूछी जाती है कि किस फिल्म समारोह में उसके उद्घाटन समारोह में कौन सी फिल्म जो है उसको प्रदर्शित की गई थी। तो देखिए जो आपका ये गुवाहाटी इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल है इसमें जो है जो इसका उद्घाटन समारोह था इसमें एक फिल्म है भोगा खिड़की, जिसका अर्थ है टूटी हुई खिड़की, इसका प्रदर्शन किया गया था। और देखिए इसके निर्माता हैं जहनू बरुआ। और देखिए एक और खास बात, जो आपका गुवाहाटी इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल है इसका आयोजन असम सरकार के स्वामित्व वाली ज्योति चित्रवन यानी कि ये एक फिल्म स्टूडियो, ठीक है, ज्योति चित्रवन सोसाइटी द्वारा जो है डॉक्टर भूपेन हजारिका क्षेत्रीय सरकारी फिल्म और टेलीविजन संस्थान के सहयोग से किया गया।
और देखिए दसवां प्रश्न है कि हाल ही में भारत और म्यांमार के बीच में बाईसवीं राष्ट्रीय स्तर की बैठक कहाँ पर आयोजित की गई? तो देखिए ये प्लेस आपका है नई दिल्ली। तो याद रखना है कि भारत और म्यांमार के बीच में जो बाईसवीं राष्ट्रीय स्तर की बैठक है ये नई दिल्ली में आयोजित की गई है। और देखिए इस सम्मेलन में भारतीय प्रतिनिधिमंडल का नेतृत्व किया भारत के गृह मंत्रालय के सचिव जिनका नाम है राजीव गौबा। और देखिए राजीव गौबा गौबा का जो है अपॉइंटमेंट भी हाल ही में हुआ है गृह मंत्रालय के सचिव के रूप में। तो ये भी एक Current Affairs का क्वेश्चन है जो कि रिवाइज हो गया आपका। और देखिए एक और खास बात है, इस बैठक के दौरान जो है जो दोनों पक्ष थे यानी कि भारत और म्यांमार, ठीक है, इसने जो है अपने क्षेत्र के भीतर चल रहे विद्रोह समूहों के खिलाफ कार्रवाई करने और अंतर्राष्ट्रीय सीमा के सुरक्षा सहयोग प्रदान करने और लोगों की आवाजाही को सुविधाजनक बनाने और अंतर्राष्ट्रीय सीमा में व्यापार करने के लिए जो है सहमति व्यक्त की है। तो ये पॉइंट याद रखिएगा। सबसे पहले प्लेस याद रखना है कि बाईसवीं राष्ट्रीय स्तर की जो बैठक है भारत और म्यांमार की, ये नई दिल्ली में आयोजित की गई है। और देखिए ग्यारहवां प्रश्न है, हाल ही में किस मिनी रत्न कंपनी ने वित्तीय वर्ष 2017-18 के दौरान उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए प्रतिष्ठित टॉप चैलेंजर्स अवार्ड 2018 जीता है? तो देखिए ये मिनी रत्न कंपनी है बी ई एम एल और इसका पूरा नाम है भारत अर्थ मूवर्स लिमिटेड। तो याद रखना कि जो आपकी मिनी रत्न कंपनी है भारत अर्थ मूवर्स लिमिटेड, इसने जो है 2017-18 के दौरान जो है उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए प्रतिष्ठित टॉप चैलेंजर्स अवार्ड 2018 जीता है। और ये प्रश्न भी एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। और देखिए अब बात कर लेते हैं भारत अर्थ मूवर्स लिमिटेड की। सबसे पहले तो यही याद रखना है कि ये जो है एक मिनी रत्न कंपनी है और देखिए इसका मुख्यालय जो है ये बेंगलुरु में है और इसकी स्थापना जो है उन्नीस सौ चौंसठ में बेंगलुरु में ही की गई थी। और बारहवां प्रश्न है कि हाल ही में किस स्थान पर मेनका गांधी ने Indian women national organic festival के पांचवें संस्करण का उद्घाटन किया? तो देखिए ये प्लेस आपका है नई दिल्ली। और देखिए PCS में इस प्रकार के कई सारे प्रश्न पूछे गए थे, किस सम्मेलन का आयोजन कहाँ पे किया गया, किसने कहाँ पे किस चीज़ का उद्घाटन किया, तो ये चीज़ें जो है थोड़ा सा बेसिक चीज़ें हैं, इनको याद रखिएगा। तो याद रखना आपको कि जो आपका Indian women national organic festival का पांचवा संस्करण है, इसका उद्घाटन किया है नई दिल्ली में भारत की जो केंद्रीय मंत्री हैं मेनका गांधी जी, इन्होंने। और देखिए इस समारोह में पूरे भारत से जैविक क्षेत्र में महिला उद्यमियों, उत्पादकों और किसानों का जो है जश्न मनाया जाता है और इन्हें जो है बढ़ावा दिया जाता है। और देखिए ये त्यौहार जो ये 26 अक्टूबर को स्टार्ट हुआ है और ये 4 नवंबर 2018 तक चलेगा, ठीक। और देखिए इस Indian women national organic festival का आयोजन जो है ये आपका Indira Gandhi national centre for arts में किया गया है नई दिल्ली में, ये पॉइंट भी याद रखिएगा। और देखिए तेरहवां प्रश्न है, हाल ही में किस भारतीय ने विश्व बिलियर्ड्स चैंपियनशिप 2018 जीती है? तो देखिए ये प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट एग्जाम के लिए। और देखिए ये चैंपियनशिप जीती है भारत के सौरव कोठारी ने। देखिए एग्जाम में मैक्सिमम आप लोगों को एक ही नाम याद रखता है, पंकज आडवाणी का, तो अभी इनको भूल जाइए आप, इनका नाम डिलीट कर दीजिए। आप याद रखिएगा कि विश्व बिलियर्ड्स चैंपियनशिप 2018 जीता है सौरव कोठारी ने। और सौरव कोठारी ने खिताब जीता है सिंगर सिंगापुर के पीटर गिलक्रिस्ट को जो है ग्यारह सौ चौंतीस और नौ सौ चौवालीस अंक से हराकर।
और चौदहवां प्रश्न है कि हाल ही में किस पाकिस्तानी महिला वकील को मरणोपरांत संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार पुरस्कार प्रदान किया गया है? तो देखिए इनका नाम है अस्मा जहांगीर। इनके बारे में मैंने बताया भी था आपको जब इनका निधन हुआ था। तो याद रखना है कि जो अस्मा जहांगीर है ये पाकिस्तानी मानवाधिकार कार्यकर्ता हैं और वहाँ की जो है प्रतिष्ठित वकील थी, ठीक है, है नहीं थी, इनका जो है निधन हो चुका है और इनको जो है संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार पुरस्कार के लिए चुना गया है। और देखिए ये पुरस्कार जो है ये 10 दिसंबर को वितरित होगा, ठीक है, ये पॉइंट याद रखिएगा। और देखिए इनके साथ में जो है कुछ और भी लोग हैं जिनको इस पुरस्कार के लिए चुना गया है। देखिए आपके जो तंजानिया के रेबेका युगमी है, ठीक है, इनको और ब्राज़ील के पहले स्वदेशी वकील हैं जोनिया वापीचाना, ठीक है, इनको और आयरलैंड के मानवाधिकार संगठन फ्रंट लाइन डिफेंडर को जो है एक साथ जो है संयुक्त राष्ट्र पुरस्कार से जो है सम्मानित किया जाएगा 10 दिसंबर को। तो ये सभी चीज़ें याद रखिएगा। लेकिन ये सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे जो है अस्मा जहांगीर का नाम है, ठीक है, क्योंकि इनको जो है मरणोपरांत ये पुरस्कार दिया जा रहा है। और पंद्रहवां प्रश्न है कि हाल ही में किस व्यक्ति ने श्रीलंका के नए प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ली है? तो देखिए ये भी प्रश्न एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। देखिए इनका नाम है महिंद्रा राजपक्षे। तो श्रीलंका के नए प्रधानमंत्री बन गए महिंद्रा राजपक्षे और इन्होंने स्थान ले लिया है रानिल विक्रमसिंघे का। तो रानिल विक्रमसिंघे का नाम जो है डिलीट कर दिए। आपको याद रखना है कि महिंद्रा राजपक्षे जो है ये अब श्रीलंका के नए प्रधानमंत्री हैं। तो ये पॉइंट आपको याद रखना। और देखिए आज आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि श्रीलंका की राजधानी क्या है, श्रीलंका की करेंसी क्या है और श्रीलंका के राष्ट्रपति का क्या नाम है। देखिए ये तीनों चीज़ इंपॉर्टेंट है, इसलिए कमेंट बॉक्स में आपको निश्चित रूप से बताना ही है। तो इसी के साथ आज का जो Current Affairs ये समाप्त होता है। अब बात कर लेते हैं हम कल के क्वेश्चन आपने देखिए, देखिए कल मैंने आपसे पूछा था कि हाल ही में भारत को संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद यानी कि United Nations Human Right Council में कितने वर्षों के लिए चुना गया है? तो टोटल तीन वर्षों के लिए जो है चुना गया है भारत को संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद में। और देखिए आज आपको बताना है कि हाल ही में किसने भारत की पहली मिस ट्रांस क्वीन का ताज जीता है। देखिए ये प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसका उत्तर जो है आपको कमेंट बॉक्स में बताना ही है, ठीक है। तो इसका उत्तर जल्दी से बता दीजिए कि किसने जो है अभी हाल ही में मिस ट्रांस क्वीन का ताज जीता है। तो इसी के साथ आज का Current Affairs ये समाप्त होता है। कल फिर मिलेंगे कल के Current Affairs सेशन के साथ। तो वीडियो को लाइक करके इसको शेयर कर दीजिएगा और जो लोग नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे ताकि मेरे अगले वीडियो का नोटिफिकेशन उनको ऑटोमेटिक और सबसे पहले मिल जाए। तो इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you and have a nice day.